एक बार फिर किसानों ने दिल्ली कूच करने की कोशिश की है। हालाँकि नोएडा के महामाया फ्लाईओवर पर हजारों की संख्या में किसान जो संसद कूच करने जा रहे थे, उन्हें रोक लिया है। दरअसल ये वो किसान हैं जो अपनी मांगों को लेकर बार बार नोएडा अथॉरिटी के चक्कर काट चुके हैं, कई बार प्रदर्शन कर चुके हैं, लेकिन इनकी सुनवाई नहीं हो रही है। किसानों का कहना है कि मुआवजा, नौकरी सहित उनकी कई मांगे हैं जो पूरी नहीं हुई है, जिसकी वजह से वो कई दिनों से प्रदर्शन कर रहे हैं और अब वो दिल्ली कूच कर कर ही रहेंगे। तो चिल्ला बॉर्डर पर और इसके अलावा जितने भी दिल्ली के बॉर्डर हैं, चारों तरफ जाम की स्थिति बनी हुई है। हालाँकि पुलिस प्रशासन पूरी तरह से अलर्ट था और पहले से ही एडवाइजरी जारी कर दी थी। दस बजे तक एडवाइजरी है, साथ ही साथ कई इलाकों में एक भी लागू कर दी गई है। किसानों का आरोप है कि एनटीपीसी के मुआवजे में एक नीति नहीं है, एनटीपीसी का अलग अलग रेट पर मुआवजा है, नौकरी देने का वादा पूरा नहीं किया गया, अथॉरिटी ने दस प्रतिशत प्लॉट वापस लिए हैं। ये मांगे हैं जिसको लेकर प्रदर्शन जारी है।